ओम शांति। ये प्यारे बाप दादा के अव्यक्त रूप से चले हुए महावाक्यों का रिवाइज्ड कोर्स है। मुरली की ओरिजिनल डेट है 24 फरवरी 1998। बाबा की मुरली का आज सार है, बाप से, सेवा से और प्यार से, परिवार से मोहब्बत रखो तो मेहनत से छूट जाएंगे। बाप से, सेवा से और परिवार से मोहब्बत रखो तो मेहनत से छूट जाएंगे। सुनते हैं बाबा आज क्या समझा रहे हैं। बाबा कहते हैं आज चारों ओर के बच्चे अपने बाप की जयंती मनाने के लिए आए हैं। तो मुरली है शिव जयंती की। चाहे सम्मुख बैठे हैं, चाहे आकारी रूप में बाप के सामने हैं। कई बच्चे तो हॉल में उपस्थित हैं सम्मुख, और कई आकारी रूप में बाप के सामने हैं, क्योंकि बाबा जब मुरली चलाते तो सभी बच्चों को, जो बच्चे दूर भी बैठे हैं, अपने अपने स्थानों पर भी मुरली सुन रहे हैं, उनको आकारी रूप में सम्मुख इमर्ज कर देते। बाप सभी बच्चों को देख रहे हैं। एक तरफ मिलन मनाने की खुशी है, दूसरे तरफ सेवा का उमंग उत्साह है, क्योंकि शिव जयंती तो हमारे लिए सेवा का बहुत बड़ा अवसर है, बाप का परिचय देने का अवसर है कि जल्दी से जल्दी बाप दादा को प्रत्यक्ष करें। तो मिलन की भी खुशी है, सेवा का भी उमंग दिखाई देता है। बाप दादा चारों ओर के बच्चों को देखते हुए अरब खरब गुणा मुबारक दे रहे हैं, है ना। बाबा कितने मुबारक दे रहे हैं, अरब खरब गुणा मुबारक। जैसे बच्चे बाप की जयंती मनाने के लिए कोने कोने से दूर दूर से आए हैं, बाप दादा भी बच्चों का जन्मदिन मनाने आए हैं। तो बाबा कहते हैं बच्चे बाबा की जयंती मनाने आए हैं और बाबा कहाँ से आए हैं? परम धाम से, बहुत बहुत दूर से बच्चों का जन्मदिन मनाने आए हैं, क्योंकि शिव जयंती वो अनोखी जयंती है जब बाप की और बच्चे की जयंती या जन्मदिन एक साथ है। क्योंकि बाबा का आना माना बच्चों की अपनी पहचान लेना है ना, ये नया जन्म होना।
सबसे दूर देश वाले कौन हैं? बाप या आप? तो दुनिया में भी कहते हैं ना, हम तो बहुत दूर से आपसे मिलने आए हैं। तो दूर से आने वाले का महत्व होता है। तो बाबा कहते बच्चे भी बहुत दूर दूर से आए हैं, लेकिन ज़्यादा दूर से कौन आए? बाबा। आप कहेंगे हम बहुत दूर से आए हैं, लेकिन बाप कहते हैं मैं आपसे भी दूर देश से आया हूँ। लेकिन आपको समय लगता है, बाप को समय नहीं लगता है, क्योंकि बाबा तो तीखा रॉकेट है ना, सेकंड में पहुंच जाते। हम तो देभान में है ना, तो इसीलिए शरीर के साथ समय लगता पहुंचने में। बाबा ज़्यादा दूर से आते लेकिन सेकंड में पहुंचते, और हम नज़दीक से भी लेट में पहुंचते, समय लगता। आप सबको प्लेन या ट्रेन लेनी पड़ती है, बाप को सिर्फ रथ लेना पड़ता है। बाबा को बस आके प्रवेश करना है। तो ऐसे नहीं कि सिर्फ आप बाप का मनाने आए हैं, लेकिन बाप भी आदि साथी ब्राह्मण आत्माएं जन्म के साथी बच्चों का बर्थडे मनाने आए हैं, क्योंकि बाबा के साथ साथ जिनका ब्राह्मण जन्म हुआ और जो बाबा के साथ साथ विश्व परिवर्तन का कार्य कर रहे हैं, बाबा भी उनका बर्थडे मना रहे हैं। क्योंकि बाप अकेला अवतरित नहीं होते, लेकिन ब्रह्मा ब्राह्मण बच्चों के साथ दिव्य जन्म लेते, अर्थात अवतरित होते हैं। बाबा आते ही जैसे अकेले कार्य नहीं करते, पहले दिन से ही ब्रह्मा बाप और ब्राह्मण बच्चों के साथ कार्य आरंभ करते। सिवाय ब्राह्मणों के यज्ञ की रचना अकेला बाप नहीं कर सकता। यज्ञ है तो यज्ञ सेठ अकेला नहीं रचता, यज्ञ रचना के लिए ब्राह्मण चाहिए। तो यज्ञ रचा, ब्रह्मा द्वारा ब्राह्मण रचे, तब आप सब पैदा हुए। तो चाहे दो वर्ष वाले हो, दो मास वाले हो, लेकिन आप सभी को भी दिव्य ब्राह्मण जन्म की मुबारक। क्योंकि जब बाबा आते हैं तो वतन में हम बच्चों को सबसे पहले इमर्ज कर कर फिर आते हैं। तो भले ही यहाँ साकार लोक में हमारा जन्म धीरे धीरे होता, लेकिन बाबा के साथ साथ बाबा आते ही वतन में हमारी रचना पहले से ही कर देते। तो ब्राह्मण जन्म की हमें मुबारक। कितना ये दिव्य जन्म श्रेष्ठ है है ना? दिव्य जन्म है, पवित्र जन्म है। हम मुख वंशावली हैं, वो भी ईश्वरीय मुख वंशावली। शिव बाबा ने ब्रह्मा मुख से हमें रचा है। तो बाबा कहते बाप भी हर एक दिव्य जन्मधारी ब्राह्मण आत्माओं के भाग्य का सितारा चमकता हुआ देख हर्षित होते हैं, है ना? कि बाबा कहते हैं मेरे बच्चों का भाग्य वाह वाह है। बाबा बच्चों के भाग्य का सितारा चमकता हुआ देख हर्षित होते हैं और सदा यही गीत गाते रहते, वाह हीरे तुल्य जीवन वाले ब्राह्मण बच्चे वाह। क्योंकि ये जन्म, ये ब्राह्मण जन्म हीरे तुल्य है। इसी जन्म से हम चढ़ती कला में जाते, बाकी तो हर जन्म गिरती कला का है, लेकिन ये ब्राह्मण जन्म ब्रह्मा मुख वंशी, शिव वंशी, ब्रह्मा मुख वंशावली ब्राह्मण जन्म जो है ये चढ़ती कला का जन्म है। इसमें हम भी कौड़ी से हीरा बनते और विश्व को भी कौड़ी से हीरा बनाते। तो बाबा कहते ऐसे जन्म की तुम्हें मुबारक हो। वाह वाह हो ना, बाबा पूछते हैं कि जितना बाबा को बच्चों के भाग्य का ओना रहता कि बच्चों का भाग्य तो वाह वाह है, ऐसे बच्चों को भी नशा रहता है कि हम वाह वाह हैं। बाप ने वाह वाह बच्चे बना दिया कि अलौकिक जन्म बाप का भी न्यारा है तो आप बच्चों का भी न्यारा और प्यारा है। बाबा का भी ये दिव्य अवतरण, जब बाबा ब्रह्मातन में प्रवेश कर कर अवतरित होते, ये अलौकिक जन्म है और बहुत न्यारा है। ऐसा जन्म किसी का नहीं होता। और बच्चों का भी ये ब्राह्मण जन्म, अलौकिक जन्म, जहाँ शिव बाबा हमें ब्रह्मा मुख से अडॉप्ट करते, ये जन्म भी न्यारा और प्यारा है।
ये एक ही बाप है जिसका ऐसा जन्म व जयंती है जो और किसी का भी ऐसे जन्मदिन ना हुआ है, ना होना है। निराकार और फिर दिव्य जन्म। एक तो बाबा निराकार और फिर जन्म भी लेते, पर जन्म लेते भी मैं मेरेपन से कैसे मुक्त रहते, कैसे ब्रह्मा बाबा के तन को लोन पर लेकर आकर कार्य करते। ये बड़ा दिव्य अलौकिक जन्म है। और सभी आत्माओं का जन्म अपने अपने साकार शरीर में होता है, उसको कहेंगे अपना शरीर। साकार शरीर में मैंपन मेरापन रहता। लेकिन निराकार बाप का जन्म पर काया प्रवेश से होता है। पर काया माना दूसरे के शरीर में होता है। शरीर ब्रह्मा बाबा का है, शिव बाबा प्रवेश कर कर आते हैं। सारे कल्प में ऐसा इस विधि से किसका जन्म हुआ है? ऐसा जन्म और किसी का नहीं होता। एक ही बाप का ऐसा न्यारा जन्मदिन होता है जिसको शिव जयंती के रूप में भगत भी मनाते हैं। इसलिए इस दिव्य जन्म के महत्व को आप जानते हो। भगत भी जानते नहीं हैं, वो मनाते हैं, पर इस दिव्य जन्म के महत्व को नहीं जानते भगत। लेकिन जो सुना है उसी प्रमाण ऊंचे ते ऊंचा समझते हुए मनाते आते हैं। क्योंकि बाबा कहते भक्ति मार्ग में जो भी मनाते हैं वो इस समय की यादगार है। तो इस समय हम बच्चे समझते हैं कि शिव जयंती तो हीरे तुल्य है, तो वो भी बड़े महत्व से ऊंचे ते ऊंचा समझ मनाते हैं, पर उनको वास्तव में उसका महत्व मालूम नहीं। आप बच्चे सिर्फ मनाते नहीं हो, लेकिन मनाने के साथ स्वयं को बाप समान बनाते भी हो, है ना। हमारा मनाना अर्थात स्वयं को बाप समान बनाना। अलौकिक दिव्य जन्म के महत्व को जानते हो, है ना। ऐसा दिव्य अलौकिक जन्म, ये जो दिव्य अलौकिक जन्म का महत्व हम जानते हैं कि परमधाम निवासी निराकार शिव बाबा ये दिव्य अलौकिक जन्म क्यों लेते हैं? विश्व कल्याण के लिए, बच्चों के कल्याण के लिए, हमें रंग से राव बनाने के लिए। और किसी भी बाप के साथ बच्चे का साथ साथ जन्म नहीं होता। मानो तारीख भी सेम होगी, लेकिन वर्ष तो सेम नहीं होगा।
लेकिन शिव जयंती अर्थात बाप के दिव्य जन्म के साथ बच्चों का भी जन्म है, इसीलिए डायमंड जुबली मनाई है, है ना, क्योंकि बच्चों के भी डायमंड जुबली और बाबा की भी। तो बाप के साथ बच्चों का भी दिव्य जन्म है। सिर्फ इसी जयंती को हीरे तुल्य जयंती कहते हो, क्योंकि इसी से कौड़ी से हीरे जैसा बनते हैं। लेकिन हीरे तुल्य जयंती मनाते स्वयं भी हीरे तुल्य जीवन में आ जाते हो। सिर्फ मनाते नहीं हैं, ये जयंती मनाकर हम हीरे तुल्य बन भी जाते हैं, क्योंकि बाप को पहचाना और समझा कि बाबा के साथ हमारा भी दिव्य अलौकिक जन्म हुआ और बाप को बाप टीचर सतगुरु मान पूरी श्रीमत पर चलते, आज्ञाकारी होकर रहते, पिता के संबंध में हर आज्ञा पर चलते, तो फिर हम कैसे बन जाते हीरे तुल्य। तो बाबा कहते हैं इस रहस्य को सभी बच्चे अच्छी तरह से जानते भी हो और औरों को भी सुनाते रहते हो। बाप दादा समाचार सुनते रहते हैं, देखते भी हैं कि बच्चे बाप के दिव्य जन्म का महत्व कितना उमंग उत्साह से मनाते रहते हैं, क्योंकि बच्चों को नशा है कि बाबा का आना माना बच्चों का मनुष्य से देवता बनना और नर्क का स्वर्ग बनना। तो बच्चों को तो हर चीज़ की जैसे खुशी है, बाबा के आने की भी, अपने बनने की भी, विश्व परिवर्तन होने की भी, तो उस नशे खुशी से बच्चे मनाते हैं। बाप दादा चारों ओर के सेवाधारी बच्चों को हिम्मत के रिटर्न में मदद देते रहते हैं, है ना। सेवाधारी बच्चों को तो बाबा कहते हैं ना, एक कदम आपकी हिम्मत का और हजार कदम मेरी मदद के। तो सेवाधारी बच्चे क्या करते, हिम्मत का कदम उठाते, बाप मदद देते और वो सफलता पाते। बच्चों की हिम्मत है और बाप की मदद है। आजकल बाप दादा के पास सभी बच्चों का एक ही स्नेह का संकल्प बार-बार आता है कि अब बाप समान जल्दी से जल्दी बनना ही है, है ना। अब बच्चों को ऐसा आता है कि हम बाबा की जयंती मनाते मनाते हम बिल्कुल बाप समान बन जाएं।
बाबा कहते, बाप भी कहते, हे मीठे बच्चे, बनना ही है। हर एक को ये दृढ़ निश्चय है। और भी अंडरलाइन कर दो कि हम नहीं बनेंगे तो और कौन बनेगा। बाबा कहते हैं सिर्फ संकल्प नहीं करो कि बनना है, पर निश्चय रखो कि बनना ही है। हम नहीं बनेंगे तो और कौन बनेगा। जो बाप परम पिता की पालना में पल रहे हैं, परम शिक्षक से पढ़ रहे हैं, जिस पर सब सतगुरु का वरदानी हस्त है, वो ही बनेंगे और कौन बनेंगे। हम ही थे, हम ही हैं और हम ही हर कल्प में बनते रहेंगे। चलो भाई सभी पक्का निश्चय करो, हम ही थे, हम ही हैं और हम ही हर कल्प में बनते रहेंगे। ये पक्का निश्चय है ना। डबल विदेशी भी शिव जयंती मनाने आए हैं, अच्छा है। हाथ उठाओ डबल विदेशी, उठाओ भाई सभी हाथ डबल विदेशी। बाप दादा देख रहे हैं कि डबल विदेशियों को सबसे ज़्यादा यही उमंग उत्साह है कि कोई भी विश्व का कोना रह नहीं जाए, है ना। डबल विदेशियों को ये होना रहता है कि विश्व का कोई भी कोना ऐसा ना रह जाए जहां बाप को उनके बच्चे ना पहचाने। भारत को तो काफ़ी समय सेवा के लिए मिला है, है ना, क्योंकि बाबा भारत में आते और सेवेंटीज़ तक सेवा भारत में ही रहती, तो इसलिए बहुत सेवा का समय सिर्फ भारत को मिला। और भारत ने भी गांव-गांव में संदेश दिया है। भारत में भी सेवा अच्छी है, गांव-गांव तक बच्चों ने संदेश पहुंचाने की सेवा की है। लेकिन डबल विदेशियों को भारत से सेवा का समय कम मिला है, है ना। तो इसलिए उनको होना क्या रहता कि जल्दी बाबा का परिचय पूरे विश्व में कोने-कोने में पहुंच जाए। फिर भी उमंग उत्साह के कारण बाप दादा के सामने सेवा का सबूत अच्छा लाया है और लाते रहेंगे। बाबा कहते भले ही सेवा प्रारंभ बाद में हुई, लेकिन उमंग उत्साह के कारण सेवा का सबूत अभी तक अच्छा लाया है, प्रोग्रेस अच्छी है और आगे भी लाते रहेंगे। भारत में जो वर्तमान समय वर्गीकरण की सेवाएं आरंभ हुई हैं, विंग्स की सेवाएं, है ना, तो अभी 19 विंग्स में सेवाओं को विभाजित किया गया है। हर विंग के तहत अलग-अलग वर्ग की आत्माओं को जैसे बाबा का परिचय, उनकी उनकी जो भाषा है, जैसे व्यापार वाले व्यापार की भाषा समझते हैं, साइंस वाले साइंस की भाषा समझते हैं, तो उस आधार से परिचय दिया जा रहा है। तो भारत में जो वर्तमान समय वर्गीकरण की सेवाएं आरंभ हुई हैं, उसके कारण भी सभी वर्गों को संदेश मिलना सहज हो गया है, है ना। कितनी विंग्स है, politician wing, religious wing, scientist education wing, है ना, scientist engineers wing, education wing, medical wing, business industry wing. तो बाबा कहते हैं ऐसे हर एक वर्ग को अलग-अलग संदेश मिल रहा है, क्योंकि हर एक वर्ग अपने वर्ग में आगे बढ़ना चाहते हैं। तो ये वर्गीकरण की इन्वेंशन अच्छी है, क्योंकि उनको ऐसा लगता है ना ये हमारे हैं, तो अपने वर्ग की सेवा करने में वो जैसे है ना अपनी हिम्मत दिखाते हैं। इससे भारत की सेवा में भी विशेष आत्माओं का आना अच्छी रौनक लग जाती है, क्योंकि हर वर्ग की विशेष आत्माओं को खास निमंत्रण देकर बुलाया जाता है कि वो भी बाबा को पहचान अपने वर्ग में अन्यों को भी परिचय दें। अच्छा लगता है ना, वर्गीकरण की सेवा अच्छी लगती है। विदेश वाले भी अपने अच्छे अच्छे ग्रुप ले आते हैं, रिट्रीट कराते हैं, तरीका अच्छा रखा है। विदेशियों के लिए अलग-अलग रिट्रीट होती है, तो वो भी लाते हैं रिट्रीट में अपने ग्रुप को और उनकी सेवा करते हैं। जैसे भारत में वर्गीकरण से सेवा में चांस मिला है, वैसे इनों की भी ये विधि बहुत अच्छी है। बाप दादा को दोनों तरफ की सेवा पसंद है, अच्छा है। जगदीश बच्चे ने इन्वेंशन अच्छी निकाली है और विदेश में ये रिट्रीट डायलॉग किसने शुरू किया है ना। तो जैसे जगदीश भाई साहब ने यहाँ पर ये वर्गीकरण की सेवा की युक्ति निकाली, तो बाप दादा पूछ रहे हैं कि ये जो विदेश में रिट्रीट और डायलॉग की सेवा शुरू हुई, इसका विचार किसने निकाला? तो सबने कहा सभी ने मिलजुल कर किया। तो बाबा कहते भारत में भी मिलजुल कर तो किया ही है, फिर भी निमित्त बने हैं ना, तो कोई एक निमित्त तो बनता है। अच्छा है, हर एक को अपने हमजिन्स के संगठन में अच्छा लगता है, जिनको वो अपने जैसा समझते हैं ना, उस संगठन में आकर उनको कंफर्टेबल होता है, उसमें वो बात उनको अच्छे समझ आती है।
तो दोनों तरफ की सेवा में अनेक आत्माओं को समीप लाने का चांस मिलता है। रिजल्ट अच्छी लगती है ना, रिट्रीट की रिजल्ट अच्छी रही और वर्गीकरण की भी रिजल्ट अच्छी है। देश विदेश कोई ना कोई नई इन्वेंशन करते रहते हैं और करते रहेंगे, चाहे भारत में चाहे विदेश में। सेवा का उमंग अच्छा है। बाप दादा देखते हैं जो सच्ची दिल से निस्वार्थ सेवा में आगे बढ़ते जाते हैं, उन्हों के खाते में पुण्य का खाता बहुत अच्छा जमा होता जाता है। इसको अंडरलाइन करना। सच्ची दिल से जो निस्वार्थ सेवा में आगे बढ़ते जाते हैं, उन्हों के खाते में पुण्य का खाता बहुत अच्छा जमा होता जाता है। सेवा से पुण्य का खाता जमा होता है, लेकिन जब सेवा निस्वार्थ हो और सच्ची दिल की सेवा हो तो पुण्य का खाता बहुत अच्छा जमा होता है। कई बच्चों का एक है अपने पुरुषार्थ के प्रारब्ध का खाता, इसको अच्छे से नोट करना। जब हम अपना पुरुषार्थ करते, ज्ञान विचार सागर मंथन, याद की यात्रा का पुरुषार्थ, धारणाओं में रहने का पुरुषार्थ, जीवन में दैवी गुणों के संपन्न व्यवहार में आने का पुरुषार्थ, तो ये जो पुरुषार्थ हम करते हैं उससे भी पुण्य का खाता बनता है, जमा का खाता बनता है। तो पहला खाता जमा का कैसे बनता? पुरुषार्थ के प्रारब्ध का खाता। दूसरा है संतुष्ट रहे, संतुष्ट करने से दुआओं का खाता। इसको अच्छे से समझना। एक होता है संबंध संपर्क में सेवाओं के साथियों के बीच संतुष्ट रहना, माना अपने अंदर कोई कंप्लेंट नहीं, किसी के संस्कार देखते, किसी के कर्म देखते अपने अंदर कोई कंप्लेंट ना चले, संतुष्ट रहना। और दूसरा है मानो कोई आपसे संतुष्ट नहीं है तो अपनी, अपना एफर्ट लेना उसको संतुष्ट करने का। वो जो भी चाहते हैं तो संगठन को बनाए रखने के लिए वो कदम बढ़ाना कि चलो उनकी ये इच्छा है या ये, ये उनकी हमसे एक्सपेक्टेशन है, तो ब्राह्मण परिवार में उस बात को देखकर उनको भी संतुष्ट करना, तो इससे दुआओं का खाता मिलता है। एक होता है संतुष्ट रहने से भी दुआओं का खाता मिलता, और संतुष्ट रहे दूसरों को संतुष्ट किया ब्राह्मण परिवार में तो उसमें भी दुआओं का खाता मिलता है।
और तीसरा है यथार्थ योग युक्त युक्ति युक्त सेवा के रिटर्न में पुण्य का खाता जमा होता है। सेवा भी करनी है, लेकिन सेवा कैसी हो? यथार्थ माना निस्वार्थ सेवा, सच्ची दिल से सेवा, और योग युक्त और युक्ति युक्त होकर सेवा। जिस समय जिस प्रकार से सेवा करनी है, जिस स्थिति से सेवा करनी है, जिस युक्ति से सेवा करनी है, वो कर सके, उस एक्यूरेट सेवा से भी पुण्य का खाता जमा होता है। ये तीनों खाते बाप दादा हरेक का देखते रहते हैं। अगर कोई का तीनों खाते में जमा होता है, अगर तीनों खाते किसी का जमा के चल रहे हैं, तीनों विधि से कमाई कर रहे हैं, तो उसकी निशानी है वो सदा सहज पुरुषार्थी, अपने को भी अनुभव करते और दूसरों को भी उस आत्मा से सहज पुरुषार्थ की स्वतः ही प्रेरणा मिलती। जब पुरुषार्थ पुरुषार्थ दुआओं के आधार से होता है, एक होता है कि बहुत कर्म बंधन से लड़ते हुए पुरुषार्थ हो रहा है, एक होता है विधि के आधार से, जैसे स्वपुरुषार्थ से प्रारब्ध का खाता जमा किया, संतुष्ट रहे संतुष्ट कर, है ना, दुआओं का खाता जमा किया, और यथार्थ योग युक्त युक्ति युक्त रहे सेवा से पुण्य का खाता जमा किया। और वो जो जमा का खाता है उसके बल से जब पुरुषार्थ करते तो पुरुषार्थ ऐसा लगता कि बिल्कुल सहज है, है ना, उस पुरुषार्थ में मेहनत का अनुभव नहीं होता। और जो दूसरे भी होते ऐसों को देखने वाले, उनको ऐसा लगता कि सच में पुरुषार्थ तो कोई बड़ी बात नहीं है। ऐसा नहीं कि पुरुषार्थ करते नहीं और लगता बड़ी बात नहीं, पुरुषार्थ करते भी उनको ऐसा लगेगा कि हाँ ये तो बहुत सहज है, तो उनको भी सहज पुरुषार्थ की प्रेरणा मिलती। वो सहज पुरुषार्थ का सिंबल है, मेहनत नहीं करनी पड़ती। बाप से, सेवा से और सर्व परिवार से मोहब्बत है तो ये तीनों प्रकार की मोहब्बत मेहनत से छुड़ा देती है। क्योंकि जब बाप से मोहब्बत होती तो स्वपुरुषार्थ आसान हो जाता, क्योंकि बाबा की श्रीमत है तो उसको बड़े मोहब्बत से करते।
फिर जब परिवार से प्यार होता तो संतुष्ट रहना, संतुष्ट करना मोहब्बत के आधार से बहुत इजी हो जाता। और सेवा से प्यार है तो योग युक्त युक्ति युक्त सेवा कर खाता जमा करते। तो ऐसे मोहब्बत में सेवा करें, पुरुषार्थ करें तो फिर मोहब्बत से दुआओं का खाता जमा होता और उसमें फिर मेहनत नहीं लगती। बाप दादा सभी बच्चों से यही श्रेष्ठ आशा रखते हैं कि सभी बच्चे सहज पुरुषार्थी सदा रहो। लेकिन वो कब रहेंगे? जब जमा का खाता अच्छा हो। जमा का खाता अच्छा होता है और वो मोहब्बत के आधार से होता है। मोहब्बत है तो सहज पुरुषा, मोहब्बत है तो पुरुषार्थ का परिवार में चलते और सेवा करते, जमा का खाता बढ़ाते हैं तो पुरुषार्थ सहज हो जाता। तिरसठ जन्म भक्ति में उलझनों में भटकने की मेहनत की है। अब ये एक ही जन्म है मेहनत से छूटने का, है ना? वो भी अगर विधिवत चले तो, वरना पुरुषार्थी जीवन भी मेहनत की लगेगी। अगर विधिवत नहीं चल रहे, दुआएं नहीं कमा रहे, तो पुरुषार्थी जीवन मेहनत की लगेगी। अगर बहुत काल से मेहनत करते रहेंगे तो ये संगम युग का वरदान मोहब्बत से सहज पुरुषार्थी का कब लेंगे? अब संगम युग का वरदान क्या है कि मोहब्बत के आधार से मेहनत मुक्त बन जाना। तो ये वरदान कब लेंगे? अगर मेहनत में ही लगे रहेंगे तो बाप से प्यार हो, परिवार से और सेवा से, तो इस मोहब्बत के आधार से मेहनत से छूट सकते हैं, है ना। दुनिया में भी कहते हैं लेबर ऑफ लव, है ना, तो प्यार में मेहनत नहीं होती। तो बाबा कहते प्यार में, बाप के, परिवार के और सेवा के प्यार में जब ये तीनों कदम बढ़ाते तो मेहनत मुक्त हो जाते। युग समाप्त तो वरदान भी समाप्त। तो यही समय है इस वरदान को प्राप्त करने का, मेहनत मुक्त सहज पुरुषार्थी बन, है ना, ऊंचे ते ऊंचा पद पाने का। तो सदा इस वरदान को जल्दी से जल्दी ले लो। कोई भी बड़े ते बड़ा कार्य हो, कोई भी बड़े ते बड़ी समस्या हो, लेकिन हर कार्य हर समस्या ऐसे पार हो जैसे आप लोग कहते हो ना, मक्खन से बाल निकल गया। क्योंकि जिसके पास जमा का खाता होता, दुआओं का खाता होता, उसको विघ्न आएगा, लेकिन वो विघ्न विनाशक बन उस विघ्न को पार कर लेगा।
कई बच्चों का थोड़ा थोड़ा बाप दादा खेल देखते हैं, हर्षित भी होते हैं और बच्चों को देखकर रहम भी आता है है ना। और क्या खेल देखते? जब कोई समस्या या कोई बड़ा कार्य भी सामने आता है तो कभी-कभी बच्चों के चेहरे पर थोड़ा सा समस्या व कार्य की लहर दिखाई देती है, है ना, जिसको आजकल स्ट्रेस कहते हैं। दिखाई देता है कि हाँ इनके सामने कुछ आया है। तो बाबा कहते हैं बाबा के बच्चे सर्वशक्तिवान जिसका साथी है, उनका चेहरा थोड़ा भी बदल जाए शोभा तो नहीं देता ना, थोड़ा सा चेहरा बदल जाता है। फिर अगर कोई कहता है क्या हुआ, तो कहते हैं काम ही बहुत है ना, है ना। कोई कहेगा आपका चेहरा ऐसे लग रहा है, बीमार लग रहे हैं, थके हुए लग रहे हैं, तो कहेंगे आजकल काम बहुत है ना, सेवा बहुत है। विघ्न विनाशक के आगे विघ्न ना आवे तो विघ्न विनाशक टाइटल कैसे गाया जाएगा? विघ्न विनाशक वो नहीं होते जिनके आगे विघ्न नहीं आता, लेकिन विघ्न विनाशक वो जिनका जमा का खाता, जिनकी अवस्था इतनी ऊंची है कि विघ्न आता भी तो उनके लिए उस विघ्न को पार करना जैसे मक्खन से बाल निकालने जैसा है। तो बाबा कहते थोड़ा सा चेहरे पर थकावट या थोड़ा सा मूड बदलने के चिन्ह नहीं आने चाहिए। क्यों? आपके जड़ चित्र जो हैं आधा कल पूजे जाएंगे, उसमें कभी थोड़ा सा भी थकावट या मूड बदलने के चिन्ह दिखाई देते हैं क्या? है ना। याद करो अपने जड़ चित्रों को, हल्का सा भी कोई रिंचक मात्र भी थकावट या मूड बदलने के चिन्ह दिखाई देते हैं तो वो आप ही के चित्र हैं ना। तो चैतन्य और चित्र अगर मैच ना करें तो कैसे चलेगा? तो बाबा कहते जब आपके जड़ चित्र सदा मुस्कुराते रहते हैं तो वो किसके चित्र हैं? आपके ही है ना, है ना। तो अगर आपका इस समय का चैतन्य चित्र मैच नहीं कर रहा तो फिर क्या कहेंगे कि वो आप नहीं हैं। और अगर आप ही के चित्र हैं, आप ही वो देवी देवता हैं, तो इस समय हल्का भी चेहरा बदलना, मूड बदलना शोभा नहीं देता। तो चैतन्य का ही तो यादगार चित्र है, इसीलिए थोड़ा सा भी थकावट व जिसको कहते हो चिड़चिड़ापन, वो नहीं आना चाहिए। न स्ट्रेस न इरिटेशन, कोई भी चीज़ चेहरे पर। अब चेहरे पर कब नहीं आएगी? जब मनसा में नहीं आएगी, क्योंकि चेहरा तो मन का दर्पण है।
अगर मनसा में थोड़ी भी बाहर की बात की लहर अंदर आई तो चेहरे पर भी ज़रूर नज़र आएगी। सदा मुस्कुराता चेहरा बाप दादा को और सभी को भी पसंद आता है। अगर कोई चिड़चिड़ेपन में है तो उसके आगे जाएंगे? हाँ, बाप दादा भी वो बाबा के सामने नहीं जा सकेंगे और कोई भी उनके सामने जाना पसंद नहीं करेंगे। लेकिन हम तो होवनहार देवता है ना, और देवताएं तो दर्शनीय मूर्त होते हैं, सबको दिल होती है उनके सम्मुख जाने की। लेकिन ऐसा चेहरा बनाएंगे तो सम्मुख किसी को आने का मन होगा? सोचेंगे अभी कहें या नहीं कहें। तो आपके जड़ चित्रों के पास तो भगत बहुत उमंग से आते हैं, और चैतन्य में कोई भारी हो जाए, कोई आपको देखकर उनके संकल्प चले कि इनके सामने जाए या ना जाए, तो अच्छा लगता है, है ना। ब्राह्मण कैसा होना चाहिए? ऐसा कि हर एक को दिल हो कि उनके पास जाए। तो बाप दादा सभी बच्चों के चेहरे पर सदा फरिश्ता रूप, वरदानी रूप, वरदाता रूप, रहम दिल, अथक, सहज योगी व सहज पुरुषार्थी का रूप देखना चाहते हैं। आज योग में संध्या में अभ्यास करना है ना। सदा फरिश्ता रूप, दाता रूप, वरदानी रूप, रहम दिल, अथक, सहज योगी व सहज पुरुषार्थी का रूप देखना चाहते हैं। ऐसे स्वरूप में ब्राह्मण स्वरूप हमारा ऐसा हो, इसमें स्थित होना। ये नहीं कहो बात ही ऐसी थी ना, कैसी भी बात हो, लेकिन रूप मुस्कुराता हुआ, शीतल, गंभीर और रमणीकता दोनों के बैलेंस का हो। गंभीर भी, मैच्योरिटी भी है और रमणीकता भी है, ऐसे सीरियस वाला गंभीर नहीं, रमणीकता भी है और गंभीरता भी है, और शीतल भी, मुस्कुराता हुआ भी। आज ये सारे स्वरूपों का अभ्यास करना, ये वाली वृत्ति अपने अंदर रखना कि मैं शीतल भी है चेहरा और मुस्कुराता हुआ भी, गंभीर भी और रमणीक भी। कोई भी अचानक आ जाए और आप समस्या के कारण व कार्य के कारण सहज पुरुषार्थी रूप में नहीं, तो वो क्या देखेगा? अब सोचो कोई अचानक आ गया, आपने तो कारण को कारण बना लिया और अपने स्वरूप से नीचे आकर बैठे हैं, और वो तो दर्शन करने आया, वो पाँच हजार वर्ष के बाद आया और उसको रूप क्या दिखाई दिया?
आपका चित्र तो वही ले जाएगा ना, यही स्मृति के चित्र से तो भक्ति मार्ग में चित्र बनाएगा, तो उसकी स्मृति में आपका कौन सा चित्र छप गया? कोई भी समय, कोई भी किसी को भी चाहे एक मास का हो, दो मास का हो, अचानक भी आपके फेस का चित्र निकाले तो ऐसा ही चित्र हो जो सुनाया, मुस्कुराता, शीतल, गंभीर और रमणीक, है ना। तो कभी भी कोई भी निकाले तो ऐसा चित्र सामने निकले। दाता बनो, लेवता नहीं दाता। और दाता माना अपनी स्थिति भरपूर हो, फुल हो, तब तो दे सकेंगे। कोई कुछ भी दे, अच्छा दे व बुरा भी दे, लेकिन आप बड़े ते बड़े बाप के बच्चे बड़ी दिल वाले हो। अगर बुरा भी दे दिया तो बड़ी दिल से बुरे को अपने में स्वीकार ना कर दाता बन आप उनको सहयोग दो, स्नेह दो, शक्ति दो। जैसे सागर होता है, नदी कैसी भी हो, मैली उजली, छोटी बड़ी, दूर से आने वाली, पास से आने वाली, सबको अपने अंदर समा लेता और सागर अपनी लहरों में वैसा का वैसा रहता। तो आप उन्हें वो दो जो आपका स्वरूप है, स्नेह दो, शक्ति दो, सहयोग दो, और वो जो कुछ भी देता है उसे संभालो, उसका प्रभाव हम पर नहीं आना चाहिए। ऐसी बड़ी दिल वाला बनना पड़े। कोई ना कोई गुण अपने स्थिति द्वारा गिफ्ट गिफ्ट में दे दो, है ना। अपने गुण में, गुण को इमर्ज रखो, जिस गुण के स्वरूप में रहेंगे ना, चाहे मधुरता हो, चाहे धैर्यता हो, चाहे हर्षित मुखता हो, उस गुण को गिफ्ट में दे दो, क्योंकि वो जो भी कुछ दे रहा है, जैसे पहले लौकिक जीवन में हम भी क्या करते थे, कोई कुछ देता था तो ले लेते थे ना, तो वो भी रेडी बैठा है लेने के लिए। तो अगर आप अपनी सूरत गुण मूरत रखेंगे तो वो आपसे वो गिफ्ट ले जाएगा। इतनी बड़ी दिल वाले बड़े ते बड़े बाप के बच्चे हो, रहम करो। दिल में उस आत्मा के प्रति और एक्स्ट्रा स्नेह इमर्ज करो, क्योंकि उसको एक्स्ट्रा स्नेह चाहिए ताकि उसके अंदर जो स्नेह का ऑपोजिट है वो भी परिवर्तन हो जाए। स्नेह में परिवर्तन शक्ति होती है।
जिस स्नेह की शक्ति से वो स्वयं परिवर्तित हो जाए। ऐसे बड़ी दिल वाले हो या छोटी दिल है, छोटी दिल है तो कोई भी चीज़ समा नहीं सकेगी, बड़ी दिल है तो बड़ी से बड़ी बात समा कर उनको अपने स्वरूप से भरपूर कर सकेंगे, अपने वरदानी रहम दिल दाता स्वरूप से भरपूर कर सकेंगे। तो बाबा कहते हैं समा लो, सागर में कितना किचड़ा डालते हैं, डालने वाले को वो किचड़े के बदले किचड़ा नहीं देता। आप तो ज्ञान के सागर, शक्तियों के सागर के बच्चे हो, मास्टर हो, तो हमें भी वो देना है जो हमारे पास है, वो नहीं जो उसने हमारे हमारे को दिया। तो सुना बाप दादा क्या देखना चाहते हैं। मेजॉरिटी बच्चों ने लक्ष्य रखा है कि इस वर्ष में परिवर्तन करना ही है, है ना, मुक्ति वर्ष में परिवर्तन होना ही है। करेंगे, सोचेंगे नहीं, करना ही है। करना ही है या वहाँ जाकर सोचेंगे। बाबा कहते हैं ऐसा तो नहीं जाएंगे अपने अपने स्थान पर और बदल जाएंगे। जो समझते हैं करना ही है वो एक हाथ की ताली बजाओ, है ना। सभी ने हाथ हिलाया, चलो भाई सभी एक हाथ की ताली बजाओ जिनको करना ही है। बहुत अच्छा। सिर्फ ये हाथ नहीं उठाना है ना, स्थूल हाथ नहीं, मन से दृढ़ संकल्प का हाथ उठाना। ये हाथ तो सहज है, मन से दृढ़ संकल्प का हाथ सदा सफलता स्वरूप बनाता है। ऐसे तो हाथ सभी हिला लेते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं कि हाथ हिलाया तो बन जाए, लेकिन अगर दृढ़ता का हाथ सचमुच उठाया है मन से तो फिर सफलता मिलेगी और परिवर्तन हो जाएंगे। जो सोचा वो होना ही है। सोचेंगे तो पॉजिटिव ना, नेगेटिव तो सोचना नहीं है। नेगेटिव सोचने का सदा के लिए रास्ता बंद। बंद करना आता है या खुल जाता है? अंदर का द्वार क्या बाहर से खुलता है क्या? <laughs> या अंदर अपना लॉक लगा है? बंद तो बंद कर सकते हैं या कोई धक्का मारे तो खुल जाएगा, ऐसा द्वार है। देखो अपने अंदर का द्वार चेक करो। जैसे अभी तूफान लगा ना तो दरवाजे आप पे ही खुल गए, ऐसा तो नहीं होता है ना। अगर ठीक से वो लॉक लगा नहीं होगा तो खुल जाएगा ना। आप समझते हो बंद करके आ गए लेकिन तूफान खोल दे, ऐसा ढीला नहीं करना है ना। तो ऐसा दृढ़ संकल्प का अपने अंदर लॉक लगाना कि कोई भी बात आ जाए हमारी नेगेटिविटी के, उसके नेगेटिविटी के लिए हमारा द्वार ना खुले।
डबल विदेशियों का उत्सव अच्छा हुआ ना? दस वर्षों से अधिक समय से ज्ञान में चलने वाले करीब 400 डबल विदेशी भाई बहनों का सम्मान समारोह मना, मनाया गया, है ना? तो 400 भाई बहन जो 10 वर्ष से अधिक चल रहे हैं ज्ञान में, उनका सम्मान समारोह हुआ। तो बाबा कहते अच्छा लगा जिसने मनाया और अच्छा लगा वो हाथ उठाओ। पांडव भी हैं, इसका महत्व क्या है? मनाने का महत्व क्या है? मनाना अर्थात बनना। तो मनाने में जो श्रृंगार होता है, बाबा कहते हैं उस श्रृंगार का स्वरूप बनना है। सदा ऐसे ताजधारी स्वपुरुषार्थ और सेवा की जिम्मेवारी क्या कहें, मौज की कहें, सेवा के मौज मनाने का ताज सदा ही पड़ा रहे। तो जब सम्मान समारोह मनाया तो ताज पहनाया, तो बाबा कहते हैं ताज किसका ताज है? स्वपुरुषार्थ और सेवा की जिम्मेवारी का ताज या सेवा की मौज का ताज, ये सदा पड़ा रहे, इसका स्वरूप बनो। और गोल्डन चुन्नी भी सभी ने पहनी ना, तो गोल्डन चुन्नी किस लिए पहनाई? सदा गोल्डन एजेड स्थिति, सिल्वर नहीं, गोल्डन। और फिर दो दो हार भी पहने थे, तो गोल्डन एजेड स्थिति की निशानी है गोल्डन चुन्नी। और दो दो हार किसकी निशानी? तो दो हार कौन से पहनेंगे? एक तो सदा बाप के गले का हार, हम्म, बाप के गले का हार माना बाप से बिल्कुल नज़दीक, गले के नज़दीक होता ना हार, सदा कभी गले से निकलना नहीं, गले में ही पिरोए रहें। और दूसरा सदा सेवा द्वारा औरों को भी बाप के गले का हार बनाना, ये डबल हार है, है ना। तो एक तो स्वयं बाप के गले का हार बनना और दूसरे को से बाप के गले का हार बनाया तो अपने गले में भी हार पड़ जाता। तो बहुत अच्छा मनाने वाले को भी लगा और देखने वाले को भी लगा। तो इस उत्सव मनाने का, सदा के उत्सव का रहस्य बताया कि ये तो बस है ना जैसे सिंबॉलिक पहना, लेकिन इसका स्वरूप सदा बनकर रहना। और साथ साथ ये भी मनाना अर्थात और उमंग उत्साह बढ़ाना। सभी के अनुभव बाप दादा ने तो देख लिए, अच्छे अनुभव रहे, खुशी और नशा सभी के चेहरों में दिखाई दे रहा था।
बस ऐसा ही अपना शक्तिशाली मुस्कुराता हुआ रमणीक और गंभीर स्वरूप सदा इमर्ज रखते चलो, है ना। बाबा कितनी दुआएं दे रहे हैं कि ऐसा शक्तिशाली मुस्कुराता हुआ रमणीक और गंभीर स्वरूप इमर्ज करते चलो, क्योंकि आजकल के समय के हालातों के प्रमाण ज़्यादा सुनने वाले समझने वाले कम हैं, देखकर अनुभव करने वाले ज़्यादा हैं। तो बाबा कहते हैं आपके चेहरे और चलन से ज़्यादा सेवा होगी, वाणी से भी ज़्यादा चेहरे और चलन से सेवा कर सकते हो। बाबा कहते हैं ना, आप मेरे शोकेस के शोपीस हो। आपकी सूरत में बाप का परिचय सुनाने के बजाय दिखाई दे, है ना। उनको लगे कि सच में इनको बाबा मिला है, इनकी सूरत से पता चलता है। तो अच्छा किया, बाप दादा भी देख देख हर्षित हो रहे हैं। इस वर्ष को व इस सीज़न को विशेष उत्सव की सीज़न मनाई है। हर समय एक जैसा नहीं होता है। तो ड्रिल कराई बाबा ने, सभी में रूलिंग पावर है। कर्मेंद्रियों के ऊपर जब चाहो तब रूल कर सकते हो। मन को ऑर्डर दो, बुद्धि को ऑर्डर दो, इंद्रियों को ऑर्डर दो, तो जो ऑर्डर दो वो करती हैं। स्वराज्य अधिकारी बने हो। जो स्वराज्य अधिकारी हैं वही विश्व के राज्य अधिकारी बनेंगे। जब चाहो, कैसा भी वातावरण हो, लेकिन मन बुद्धि को ऑर्डर दो स्टॉप, हो सकता है या टाइम लगेगा, है ना। मन को कहो स्टॉप तो हो सकेगा, या स्टॉप कहा फिर भी चलता रहेगा और एक्सीडेंट करके ही थमेगा। ये अभ्यास हर एक को सारे दिन में बीच-बीच में करना आवश्यक है। कंट्रोलिंग पावर के लिए पहले ड्रिल करनी पड़े। बीच-बीच में ट्रैफिक कंट्रोल होता है ना, मन बुद्धि को किसी भी परिस्थिति में स्टॉप माना स्टॉप। तो ये ड्रिल करते करते स्वराज अधिकारी अवस्था पक्की करनी है। और कोशिश करो जिस समय मन बुद्धि बहुत व्यस्त है, ऐसे समय पर भी अगर एक सेकंड के लिए स्टॉप करना चाहो तो हो सकता है। तो सोचो स्टॉप, और स्टॉप होने में तीन मिनट पाँच मिनट लग जाए, ये अभ्यास अंत में बहुत काम में आएगा। इसी आधार पर पास विद ऑनर बन सकेंगे। अच्छा, सदा दिल के उमंग उत्साह का उत्सव मनाने वाले स्नेही आत्माएं, सदा हीरे तुल्य जीवन का अनुभव करने वाले, अनुभव के अथॉरिटी वाले विशेष आत्माएं, सदा अपने सूरत से बाप का परिचय देने वाले, बाप को प्रत्यक्ष करने वाले सेवाधारी आत्माएं, सदा गंभीर और रमणीक दोनों का साथ में बैलेंस रखने वाले, सबके ब्लेसिंग के अधिकारी आत्माएं, ऐसे चारों ओर के देश विदेश के बच्चों को शिवरात्रि की मुबारक मुबारक हो। साथ साथ बाप दादा का दिलो दिलाराम व दिल व बाप दादा का दिलाराम व दिल व जान सिक व प्रेम से याद प्यार और नमस्ते। ऐसे मीठे प्यारे बाबा को भी हम बच्चों का याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। ओम शांति। वरदान है अपने राज्य अधिकारी व पूज्य स्वरूप की स्मृति से दाता बन देने वाले सर्व खजानों से संपन्न भव। बाबा कहते सदा इसी स्मृति में रहो कि मैं पूज्य आत्मा औरों को देने वाली दाता हूँ, लेवता नहीं देवता हूँ, क्योंकि इसी देवता स्वरूप के यादगार चित्र पूजे जाएंगे। तो अभी संपूर्ण देवता स्वरूप में स्थित होना है। जैसे बाप ने आप सबको आपे ही दिया है, ऐसे आप भी मास्टर दाता बन देते चलो, मांगो नहीं। बाबा किसी को मांगने से नहीं देते ना, बाबा दाता है तो देते जाते हैं। ऐसे आप भी परखो किसको क्या चाहिए और देते चलो। अपने राज्य अधिकारी व पूज्य स्वरूप की स्मृति में रहो। आज तक आपके जड़ चित्रों से जाकर मांगनी करते हैं, कहते हमको बचाओ, तो आप बचाने वाले हो, बचाओ बचाओ कहने वाले नहीं। परंतु दाता बनने के लिए याद से, सेवा से, शुभ भावना शुभ कामना से सर्व खजानों में संपन्न बनो। तो जितना याद करेंगे, सेवा करेंगे, सर्व प्रति शुभ भावना शुभकामना रखेंगे, अपने लीकेज को रोकेंगे तो संपन्न बनेंगे, तब इस स्वरूप में पक्के स्थित हो सकेंगे। स्लोगन है, चलन और चेहरे की प्रसन्नता ही रूहानी पर्सनालिटी की निशानी है।
रूहानी पर्सनालिटी, माना आत्मा अपनी आत्मिक पर्सनालिटी में रहे। आत्मा कैसी है? परमात्मा संतान है, संपन्न है, भरपूर है, सर्व गुणों शक्तियों के खजाने आत्मा के अंदर बाप समान है। तो जब आत्मा अपनी ऐसी भरपूरता में रहती तो ऊपर से निशानी क्या दिखाई देगी? चलन और चेहरे में दोनों में प्रसन्नता, क्योंकि प्रसन्नता संतुष्टता की निशानी है और संतुष्टता सर्व प्राप्तियों की से संपन्न होने से आती है। तो जब हम अपने को आत्मा समझते तो हम बाप की याद से अपने को संपन्न अनुभव करते। संपन्न अर्थात संतुष्ट और संतुष्ट अर्थात प्रसन्नता की निशानी दिखाई देगी। अच्छा, ओम शांति।